जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu Gk Centre पर। और आज का जो टॉपिक है वो है कोशिका एवं आनुवांशिकता पर, जो SSC में पूछा गया टॉपिक है। जो तो ऑनलाइन परीक्षा प्रश्न 2016 से 18 के बीच में ये प्रश्न पूछा गया था। लगभग 30 से 35 प्रश्न है, तो आइए इसको देखते हैं। पहला प्रश्न है कि शिशु में प्रत्येक लक्षण डैश के डीएनए से प्रभावित हो सकते हैं, तो पिता तथा माता दोनों का डीएनए होगा। दूसरा है, ल्यूवेन हॉक ने सबसे पहले स्वतंत्र जीवित कोशिकाओं की खोज डैश में की थी। किसमें की थी? तो तालाब के जल में। रॉबर्ट हुक ने कोशिकाओं की खोज उन्हें डैश में देखकर की थी। किसमें? तो पतली कॉर्क के टुकड़े में देखकर। चलिए आगे देखते हैं। कोशिकाओं का कौन सा गुण कुछ पदार्थों को कोशिका के भीतर तथा बाहर आने जाने की अनुमति देता है? देखिए इसका राइट आंसर होगा प्लाज्मा झिल्ली। अगला सवाल है कि कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य, केंद्रक में से पादप कोशिकाओं का कौन सा भाग चयनात्मक पारगम्य होता है? तो इसका राइट आंसर होगा कोशिका झिल्ली। एक कोशिकीय जीव कैसे प्रजनन करता है? तो देखिए इसका आंसर है कोशिका विभाजन। चलिए, किस कोशिका अंग में पायरुविक अम्ल टूटकर कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है? तो आंसर है सूत्रकणिका। पादप कोशिका भित्ति मुख्यतः किससे बनी होती है? तो सेलुलोज से। चलिए, कोशि किसको कोशिका का शक्ति गृह भी कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा सूत्रकणिका को, यानी माइटोकॉन्ड्रिया को। एक मिनट, थोड़ा छोटा कर देते हैं। हम्म। अगला सवाल है कि कौन सा एक अंगक कोशिका की आत्महत्या की थैली कही जाती है? तो आंसर है लाइसोसोम। किसी कोशिका में सेंट्रियोल का मौलिक कार्य क्या होता है या क्या है? तो कोशिका विभाजन में सहायता। किसने आईवीएफ यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन या इन विट्रो गर्भाधान तकनीक की खोज की थी? तो रॉबर्ट एडवर्ड्स ने। आरएनए का असंक्षिप्त रूप क्या है? तो राइबो न्यूक्लिक एसिड। सभी पौधे एवं जंतु कोशिकाओं से बने हैं तथा कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है।
दिया गया कथन किस सिद्धांत का है? तो कोशिका सिद्धांत का। यह किसने प्रस्तुत किया कि सभी पौधे एवं जंतु कोशिकाओं से बने हैं तथा कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है? तो देखिए इसका आंसर होगा एम स्लाइडेन तथा टी स्वान ने। कोशिका में स्थित तरल जैविक पदार्थ को जीव द्रव्य का नाम किसने दिया? तो जे ई पुरकिंजे ने। चलिए, लक्षणों के वंशानुगति के नियमों के अनुसार प्रत्येक लक्षण के लिए प्रत्येक शिशु में कितने विकल्प होंगे? तो इसका राइट आंसर होगा दो। कोशिका भित्ति, प्लाज्मा झिल्ली, केंद्रक एवं कोशिका द्रव्य में से कौन सा लगभग प्रत्येक कोशिका में पाया जाने वाला गुण नहीं है? तो कोशिका भित्ति यह प्रत्येक कोशिका में नहीं पाया जाता है। शिशु के लड़की होने के लिए वंशानुगत गुणसूत्रों का सही जोड़ा क्या है? तो एक्स एक्स और लड़का होने का एक्स वाई, यानी पिता से एक्स और माता से एक्स मिलता है तो लड़की होता है। पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है? तो कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति, कोशिका द्रव्य, नाभिक तथा प्लाज्मा झिल्ली में से कौन सा एक अंगक मनुष्य की गाल की कोशिका में नहीं पाया जाता है, लेकिन प्याज की कोशिका में उपस्थित होता है? तो कोशिका भित्ति। कोशिका में राइबोसोम्स का मुख्य कार्य क्या है? तो प्रोटीन संश्लेषण करना। कोशिका में न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो रॉबर्ट ब्राउन ने। फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग प्रदान करता है, कौन करता है? तो क्रोमोप्लास्ट करता है। कोशिका में क्रोमोसोम डीएनए और डैश से मिलकर बने होते हैं, क्या बने होते हैं? प्रोटीन। चलिए, कोशिकाओं के अध्ययन को डैश भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो साइटोलॉजी। कोशिका सिद्धांत का प्रस्ताव देने वाले वैज्ञानिक का नाम बताइए। तो स्लाइडेन और स्वान है। कौन सा जीव कोशिका सिद्धांत के अनुरूप नहीं है? तो इसका आंसर होगा वायरस। वह कोशिकांग जिसमें श्वसन और ऊर्जा उत्पादन के जैसी जीव रासायनिक प्रक्रिया होती है तो उसको कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। कोशिका के किस हिस्से में प्रोटीन बनाया जाता है? तो राइबोसोम्स में। कोशिका का नियंत्रक केंद्र कौन है? तो केंद्रक। वनस्पति कोशिका भित्ति इससे बनी होती है सेल्यूलोज से। एक डैश आमतौर पर कोशिकीय प्रजनन में सक्षम इकाई है जो ऑन संलयन के बिना एक नई इकाई जन्म देती है, तो बीजाणु। कौन सी कोशिकाएं पौधे के विभिन्न अंगों को जन्म देती है और पौधे को बढ़ने में मदद करती है? तो इसका आंसर होगा मेरिस्टेमेटिक। डैश रसायनों का एक समूह है जो कोशिका विभाजन और पौधे के गठन को प्रभावित करते हैं, तो साइटोकाइनिन।
आगे देखते हैं, कोशिकाओं के आत्मघाती बैग कहे जाते हैं आपका लाइसोसोम। सहचर कोशिकाएं ब्रायोफाइट, टे, टेरिडोफाइट्स, एंजियोस्पर्म यानी आवर्त बीजी तथा जीनोस्पर्म यानी अनावर्त बीजी में से, से किसमें है? तो एंजियोस्पर्म यानी आवर्त बीजी में सहचर कोशिकाएं हैं। बहुगुणिता किसमें परिवर्तित होने पर होती है, परिवर्तन होने पर होती है? तो क्रोमोसोम की संख्या में। तो आज का ये 35 से 40 प्रश्न आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगला टॉपिक फिर मैं बायोलॉजी से लेकर आऊँगा। तो फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।